दिवाली होती है तो दिवाली के दिन हम लोग क्या करते हैं? दिए जलाते हैं ना, इसलिए उसको दीपावली कहते हैं। अवली कहते हैं पंक्तियों को, और जो क्या कहते हैं दिए हैं, दीपक हैं, उनकी पंक्तियों को दीपावली कहते हैं। तो ये हमारा जो पाठ है इसमें भी कुछ इसी प्रकार के दीपक जलने वाले हैं, इसलिए इस पाठ का जो नाम है वो है जलाते चलो। क्या करते चलो? जलाते चलो। तो चलिए जलाते हैं दीपक, और अपने सामने आप इस पुस्तक को रख लीजिए, पढ़ते हैं थोड़ा सा और समझते हैं थोड़ा थोड़ा। सातवां पाठ है ये मल्हार हिंदी, जो कि नई हिंदी की पुस्तक जो है काफ़ी समय बाद हमारे सिलेबस में आई है, तो इसको पढ़ते हैं फिर, है ना, बहुत प्यारा है। जलाते चलो ये दिए स्नेह भर भर, इसको इस तरह से गाना। जलाते चलो ये दिए स्नेह भर भर, कभी तो धरा का अंधेरा मिटेगा, कभी तो धरा का अंधेरा मिटेगा, जलाते चलो ये दिए स्नेह भर भर। दिए किसको कहते हैं? दिया क्या होता है? दीपक, है ना, जो दीपक जलाते हैं ना हम दिवाली वाले दिन, वही इसको दिया भी कहते हैं। धरा कहते हैं धरती को, धरती का अंधेरा तभी मिटेगा जब हम दिए जलाएंगे। दिए कौन से जलाने हैं? ज्ञान रूपी दिए। अब पढ़ते हैं हम थोड़ा और आगे। भले शक्ति विज्ञान, भले शक्ति विज्ञान में है निहित वह, भले शक्ति विज्ञान में है निहित वह, कि जिससे अमावस, कि जिससे अमावस बने पूर्णिमासी, कि जिससे अमावस बने पूर्णिमासी। अमावस क्या होती है? एक तिथि होती है, पूर्णिमा भी एक तिथि होती है। जो भारतीय कैलेंडर है ना, ये जो हम पढ़ते हैं ना जनवरी, फरवरी, ये मार्च, ये सब महीनों के नाम हैं। ये इंग्लिश महीने हैं। कौन से? इंग्लिश, ब्रिटेन ने दिए हुए हैं। हमारे देश के ये नहीं है। हमारे भारत देश के जो है हिंदी वाले महीने वो कुछ अलग हैं। वो अप्रैल जो मानते हैं यहाँ से शुरू होते हैं वो, चैत्र, वैशाख, है ना, इस तरह से ये महीनों के नाम हैं, 12 महीने। अब जो चैत्र महीना है ये 30 दिन का होता है, तो 15 प्लस 15 30 होते हैं ना, तो यहाँ दो पार्टों में बांटा होता है एक महीने को। जो पहले 15वां दिन होता है उसको अमावस कहते हैं, पहले अंधेरा होता है। फिर जो अगले 15वां दिन का लास्ट दिन होता है उसको पूर्णिमा कहते हैं। समझ गए आप? डिटेल में समझना है तो आपको मेरी एक और वीडियो देखनी पड़ेगी, उसमें मैंने बताया हुआ है। ठीक। भले शक्ति विज्ञान में है निहित वह कि जिससे अमावस बने पूर्णिमासी। मगर विश्व पर, मगर विश्व पर आज क्यों दिवस ही में घिरी आ रही है अमावस निशासी। मगर विश्व पर आज क्यों दिवस ही में, दिवस होता है दिन, घिरी आ रही है अमावस निशा से। निशा कहते हैं अंधेरे को, है ना। अमावस जो है वो अंधेरे का एक बहुत बड़ा दिन है, इसलिए इसको अमावस कहा जाता है। बिना स्नेह विद्युत दिए जल रहे जो, बिना स्नेह विद्युत दिए जल रहे जो, बुझाओ इन्हें यूं न पथ मिल सकेगा, बुझाओ इन्हें यूं न पथ मिल सकेगा। स्नेह क्या होता है? प्यार। बिना प्यार के जो, बिना प्यार के जो विद्युत दिए जल रहे हैं, मतलब इलेक्ट्रिक दिए जो जल रहे हैं, इनको बुझाओ। अगर इनको नहीं बुझाओगे तो रास्ता नहीं मिल सकेगा। पथ होता रास्ता। अब बढ़ते हैं आगे। जला दीप पहला, जला दीप पहला तुम्ही ने तिमिर की चुनौती प्रथम बार स्वीकार की थी। तिमिर होता है अंधेरा। पहला दीपक जब जला तो तुम्ही ने जो है क्या किया था? अंधेरे को ख़त्म करने की एक चुनौती को स्वीकार किया था। तिमिर की सरित पार करने तुम्ही ने बना दीप की नाव तैयार की थी। तिमिर अंधेरा हो गया, सरित हो गई नदी। अंधेरा रूपी नदी को पार करने की तुम्ही ने दीपक बनाकर एक नाव तैयार की थी।
बहाते चलो नाव तुम वह निरंतर, वो जो नाव है लगातार चलाते रहो। कभी तो तिमिर का किनारा मिलेगा, कभी तो तिमिर का किनारा मिलेगा। तिमिर होता है अंधेरा। अब चाहें तो आप इसको, इन लाइनों को बार बार रिपीट कर सकते हैं। जलाते चलो ये दिए स्नेह भर भर, कभी तो धरा का अंधेरा मिटेगा। युगों से तुम्ही ने तिमिर की शिला पर, शिला होता पत्थर, बहुत बड़ा पत्थर। युगों से तुम्ही ने तिमिर की शिला पर दिए अनगिनत हैं निरंतर जलाए। बहुत समय बीत गया, आपने अंधेरे की एक शिला के ऊपर अनगिनत दिए जलाए। समय साक्षी है, समय साक्षी है कि जलते हुए दीप अनगिनत तुम्हारे पवन ने बुझाए। साक्षी होता है विटनेस। समय देख रहा है कि जो जलते हुए दीपक हैं वो हवा ने कई बार बुझाए। ये समय देख रहा है इन सब चीज़ों को। देखिए आप नीचे चित्र कितना प्यारा है। अब आगे बढ़ते हैं, अगले पेज पे चलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये रहा हमारा अगला पेज। 2 मिनट। 2 नंबर पेज। अब देखिए यहाँ एक और बहुत प्यारा सा चित्र है, देखो। मगर बुझ स्वयं ज्योति दो, मगर बुझ स्वयं ज्योति जो दे गए वे, उसी से तिमिर को उजेला मिलेगा। मगर बुझ गए वो हवा की वजह से। ये पवन है, इन्होंने इसे बुझा तो दिया, सॉरी ये तिमिर है, अंधेरा है, हवा ने इसको बुझा तो दिया, इस तरफ से हवा आ रही है, लेकिन कुछ समय के लिए उसने तिमिर को तो ख़त्म कर ही दिया।
दिए और तूफान की यह कहानी चली आ रही और चलती रहेगी। दिए और तूफान की ये कहानी चली आ रही है और चलती रहेगी। जली जो प्रथम बार लौ दीप की, लौ होती है रोशनी, स्वर्ण सी जल रही और जलती रहेगी। रहेगा धरा पर दिया एक भी यदि, रहेगा धरा पर दिया एक भी यदि, कभी तो निशा को सवेरा मिलेगा। निशा होता है अंधेरा। अब ये जो कहानी है लिखने वाले हैं द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी। कविता है ये, मैं कहानी बोल देता हूँ बार बार, कविता। तो कवयित्री कौन है इसकी? कवयित्री वो हैं, कवयित्री नहीं है, कवि हैं। कौन है? कवि हैं ये। तो कवि कौन है? द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। मैंने कवयित्री बोल दिया। कवयित्री और कवि, कवि में फ़र्क तो आपको पता ही होगा। कवयित्री बोलते हैं फीमेल को और कवि हो जाता है मेल। तो यहाँ पर कवि से परिचय करवाने के लिए भी आपकी बुक में लिखा हुआ है कि कवि कौन है, उनके बारे में भी थोड़ा सा आप जान लो। 1916 में जन्म हुआ था और ज़्यादा आयु इनकी भी नहीं थी, लगभग 1998 में इनकी मृत्यु भी हो गई थी। अभी आपने जो कविता पढ़ी है ना, उसे हिंदी के प्रसिद्ध कवि द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी ने लिखा है। बाल साहित्य की चर्चित रचनाकारों में द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। उन्होंने बच्चों के लिए बहुत सी रचनाएं लिखी। उनके द्वारा लिखित हम सब सुमन एक उपवन के जैसे गीत आज बहुत ही लोकप्रिय हैं। तो ये थे हमारे द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी। अब बढ़ते हैं अगले पेज की तरफ। वैसा ही प्रश्न है, स्टार बनाना, अपने तारा बनाना। निम्नलिखित में से कौन सी बात इस कविता में मुख्य रूप से कही गई है? मुख्य रूप से कौन सी बात कही है? भलाई के कार्य करते रहो, ठीक है, ये है मुख्य रूप से। अब क्यों है ये आप अपने मित्रों से चर्चा करेंगे, नीचे लिखा रहेगा। लिखा है, जला दीप पहला तुम्ही ने तिमिर की चुनौती प्रथम बार स्वीकार की थी। ये वाक्य किससे कहा गया है? ये कहा गई है बात किससे? मनुष्यों से। क्यों कही गई है? इस कविता को आप पढ़ें, अच्छे से समझें, आपको पता लगेगा। अपने मित्रों से यही सब बातों की चर्चा करनी है कि आपने ये उत्तर क्यों चुना था। अब मिलाने वाला भी एक प्रश्न है, देखो कैसे मिलाना है, ये देखो। अमावस क्या होती है, ये जैसा कि आपको मैंने बताया।
अमावस वाले दिन चंद्रमा नहीं दिखाई देता, अंधेरा होता है। पूर्णिमा क्या होती है? जिस दिन चंद्रमा पूरा दिखाई देता है। विद्युत दिए कौन से होते हैं? जो बिजली से जलते दिए। युग क्या होता है? एक समय होता है। चार युग होते हैं, सत्य युग, त्रेता, द्वापर और कलयुग। पंक्तियों पर चर्चा करनी है। ये जो पंक्तियाँ इनको पढ़ो और फिर चर्चा करो। देखो नीचे चित्र भी बना है, इसको देख के आप चर्चा और अच्छे से कर लेंगे। अब सोच विचार के लिए कुछ चीज़ें, इनको अपने अपनी कॉपी पे लिखना है। कविता में अंधेरे या तिमिर के लिए किन वस्तुओं के उदाहरण दिए गए? कौन से सामान हैं जिनको अंधेरे के रूप में कहा गया? जैसे शिला, पत्थर की भी बात हुई है ना, नाव, ये इसकी भी बात हुई। अंधेरे या तिमिर के लिए बोला है, नाव नहीं, सरित, सरित को कहा गया है अंधेरा, नाव नहीं, नाव तो दिए को कहा गया है, शिला को कहा गया है। इस तरह से कुछ और भी हैं, उनको भी आप ढूंढो। ये कविता आशा और उत्साह जगाने वाली कविता है। इसमें क्या आशा की गई है, ये आशा क्यों गई है? आशा होती है मतलब चाह, किस चीज़ की, क्या चाह, चाह बताई गई है यहाँ पर कि इंसान को हमेशा अच्छे काम करते रहना चाहिए, जिससे जो बुराइयाँ हैं वो नष्ट होते जाएं, यही आशा है। कविता में किसे जलाने और किसे बुझाने की बात की गई है? अज्ञान को, अज्ञान को बुझाने की बात की गई है और ज्ञान रूपी दिए जलाने की बात की गई है। कविता की रचना, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनको एक्टिविटी के रूप में आपने करना है इस क्लास में। अब यहाँ नीचे कुछ मैच द फॉलोइंग वाला क्वेश्चन है, इनको करना है। ये भी वैसा ही है। कभी तो तिमिर का किनारा मिलेगा, ठीक, ये ऐसा हो सकता है, ये तीसरा नंबर वाला। जलाते चलो ये दिए स्नेह भर भर, इसका क्या अर्थ है कि दूसरों के सुख चैन के लिए प्रयास करते रहिए। मगर विश्व पर आज क्यों दिवस ही में गिरी आ रही अमावस निशा से, तो ये इसका ये भाव हो गया। बिना स्नेह विद्युत दिए जल रहे हैं, बुझाओ इन्हें यो ना पथ मिल सकेगा, तो ये एक नंबर वाला आ जाएगा, ठीक है, ये मिला दिए। अब अनुमान और कल्पना वाले कुछ प्रश्न हैं, शब्द, शब्दों के रूप, ये हर बार ऐसे ही प्रश्न आते हैं। शब्द कविता से खोज कर लिखिए, ऐसे कुछ अन्य शब्द आपस में चर्चा करके खोजिए और लिखिए। दिया से मिलते जुलते शब्द लिखिए, जैसे दीपक हो गया, और भी अगर है कुछ पाठ में तो वो बताइए। उजेला, उजाला को बोला गया, प्रकाश जिसको कहते हैं प्रकाश।
फिर अनगिन, अनगिन मतलब अनकाउंटेबल है ना, जिनकी काउंटिंग नहीं होती। अब कुछ बहाते चलो तुम वे निरंतर, क्या नाव, वैसे ही अब भरिए इनको, ये बिल्कुल सरल है। अब ये अंत में कुछ और एक्टिविटीज़ हैं, इन्हें भी कीजिए। बहुत प्यारी प्यारी एक्टिविटीज़ हैं, क्योंकि नया पाठ है हमारा, कुछ और समझना है। देखो अमावस्या और पूर्णिमा के बारे में यहाँ पर बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। यहाँ चित्र बना हुआ है एक, देखो पूरा डिटेल में बताया। ये है हमारे महीनों के नाम जो इसी पाठ में बताए हुए हैं, ठीक है। ये देखिए, अब बढ़ते हैं आगे। यहाँ प्रश्न भी पूछे हुए हैं कि दिए गए महीनों में कुल कितने दिन हैं। यहाँ पहेली भी लिखी हुई है एक। अब अंत में है ये एक एक्टिविटी, तो इसको कीजिए और आनंद लीजिए हमारी पुस्तक का। बहुत प्यारी पुस्तक है। आज तक हम इतना ही रखते हैं। नए पाठ को पढ़ने के लिए आप जुड़े रहें हमारे साथ। अगला चैप्टर देख लें, मल्हार हम लोग पूरी इसी तरह से पढ़ेंगे और उसके प्रश्न उत्तर भी करेंगे। धन्यवाद।